किचन के कुछ ऐसे काम होते हैं जिनको अगर हम ढंग से ना करें तो उन्हीं में उलझे रह जाते हैं और अपने लिए समय ही नहीं निकाल पाते हैं और काम भी हमारा ढंग से नहीं हो पाता है। तो ऐसे ही टिप मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फर्स्ट टिप हमारा इस तरीके से कपड़े वाले ब्रश को लेकर है जो कि ख़राब हो जाता है, इसके ब्रश बेकार हो जाते हैं, कपड़े भी इससे क्लीन नहीं होते हैं, तो हम इसको वेस्ट समझ के फेंक देते हैं। तो आज से आप इस ब्रश को नहीं फेंकेंगे, ऐसा आप कॉम्ब होल्डर इसका बना लीजिए इस तरीके से, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से आप कॉम्ब को इसमें लगा सकते हैं और अपने ड्रेसिंग पे कहीं भी रख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है। और इससे हम कपड़े तो वॉश करते ही रहते हैं, तो ये ब्रश भी हमारा क्लीन ही रहता है, क्योंकि साबुन से हम कपड़े वॉश करते हैं तो ब्रश तो क्लीन रहता ही है। और इस तरीके से आप लगा सकते हैं। इस तरीके से भी काफ़ी सारे कॉम्ब इसमें आ जाते हैं, तो आपको जैसे मन करे आप उस हिसाब से इसमें कॉम्ब लगा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया तरीका है और ब्रश को बिल्कुल भी ना फेंकें, इस तरीके से यूज़ कर लें। तो इस तरीके से हमारे बहुत सारे पैसे बच जाते हैं और कॉम्ब हमारे इधर उधर फैले रहते हैं वो भी नहीं होंगे, एक ही जगह आपको सारे कॉम्ब मिल जाएंगे। तो I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट टिप हमारा किचन टॉवल को लेकर है। जब भी हम किचन में टॉवल को यूज़ करते हैं अपने हैंड क्लीन करने के लिए और उसके बाद हम इसको इधर उधर रख देते हैं, तो क्या होता है कि जब भी हमें दोबारा से ज़रूरत पड़ती है तो हमें किचन टॉवल एक जगह नहीं मिलती है। तो इसको एक जगह रखने के लिए आप क्या कीजिए, इस तरीके से एक बैंगल में अपने टॉवल को सेफ्टी पिन की हेल्प से फंसा दीजिए और अब आप इसको कहीं भी हैंग कर दीजिए, आपको एक ही जगह मिलेगा। और जब आपको ज़रूरत हो इसमें अपने हैंड क्लीन कर लीजिए और गंदा होने के बाद सेफ्टी पिन को निकाल के इसको क्लीन भी कर सकते हैं आप। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप हमारा टाई को लेकर है। तो टाई हम सभी के घर में होता है क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं। अगर आपके घर में भी टाई वेस्ट टंगा रहता है तो आप उसका इस्तेमाल करिए इस तरीके से बैंगल्स को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। मैंने बैंगल्स को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए ऑलरेडी वीडियो डाल रखे हैं, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो मैं उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें बैंगल्स को टाई में इस तरीके से डाल देना है, जिस तरीके से मैं डाल रही हूँ आप देख सकते हैं। आराम से इसमें सारे बैंगल्स चले जाते हैं और बहुत सारे बैंगल्स इसमें आ जाते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपको बैंगल बॉक्स भी नहीं ख़रीदना पड़ेगा और बहुत सारे बैंगल्स आपके एक साथ ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने बैंगल्स और अपने कड़े वगैरह सब इसमें लगा दिए हैं। आप देख सकते हैं बैंगल्स की क्वांटिटी कितने ज़्यादा इसमें आ गए हैं। तो मैं अभी इसमें और डालने वाली हूँ। पहले अच्छे से इसको सेट कर लेंगे इस तरीके से।
और यहाँ पर थोड़े से बैंगल हम और डाल देंगे, थोड़ा सा स्पेस हमें नीचे के साइड छोड़ देना है। इसको कैसे सिक्योर करना है मैं आपको आगे बताऊंगी। तो ये जो टाई का छोटा वाला पतला वाला पार्ट होता है, इसमें भी हमें बैंगल्स को डाल देना है। आप देख सकते हैं कितने सारे बैंगल्स इसमें आ गए हैं। और अब हमें टाई का नीचे वाला पार्ट और पतला वाला पार्ट पकड़ते हुए इसको सिक्योर करना है सेफ्टी पिन की हेल्प से। तो इस तरीके से हमें लगाना है इसमें सेफ्टी पिन, आप देख सकते हैं। आराम से कीजिएगा, हो जाता है आराम से। और एक सेफ्टी पिन हमें और लेना है और इसको क्रॉस करते हुए हमें सिक्योर कर देना है इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो अब ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं। और देखिए कितने आराम से आप इसको कहीं भी हैंग कर दीजिए, इसमें और भी बैंगल आ जाएंगे। आप जितने इसमें लगाना चाहें आराम से आ जाते हैं। और ऊपर की तरफ जो स्पेस बचा है इसमें आप क्लचर या फिर रबर बैंड वगैरह लगा सकते हैं। इस तरीके से क्लचर में फंसा के आप रबर बैंड भी लगा सकते हैं। और जो मोटे वाले रबर बैंड होते हैं उनको लगाने के लिए आप क्या कीजिए, क्लचर में पहले रबर बैंड को फंसा दीजिए इस तरीके से और फिर क्लचर को टाई में इस तरीके से फंसा दीजिए। और इस तरीके से आपके सारे बैंगल्स, टाई और रबर बैंड सब एक साथ आपको मिल जाएगा, कहीं भी इधर-उधर खोएगा नहीं। और इसको हैंग करना भी बहुत आसान है, आप कहीं भी इसको हुक हो वहाँ पर आप हैंग कर सकते हैं। देखने में भी अच्छा लगता है और हमारा बहुत सारा स्पेस बच जाता है। तो I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। अगर आप इसमें सिर्फ क्लचर लगाना चाहें तो इस तरीके से इसमें क्लचर भी लगा सकते हैं, अगर बैंगल ना लगाना चाहें तो इस तरीके से हम सारे क्लचर को इसमें लगा देंगे, क्लचर और रबर बैंड। और इसको कहीं भी आप हैंग कर सकते हैं। तो अगर खाली टाई टांगते हैं उस जगह आप इस इस तरीके से लगा दें तो आपका बहुत सारा स्पेस बच जाएगा। तो नेक्स्ट टिप हमारा काजू को लेकर है। जब भी हम काजू से डेकोरेशन करना चाहते हैं और सोचते हैं कि ये बीचों बीच से बिल्कुल अच्छे से टूट जाए, मतलब दो पीस इसके हो जाएं बराबर से, ये टूटे ना, तो इस तरीके से देखिए मैं कर रही हूँ, एक तो हो गया अच्छे से। और जब हम इनको तोड़ते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, ये इस तरीके से बीच से टूट जाता है। इस तरीके से ना टूटे तो हमें क्या करना है, काजू को फ्रिज में लगा देना है एक से डेढ़ घंटे के लिए। देखिए मैंने यहाँ पर लगा के रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और अब मैं इनको बीच से कट करूँगी तो आप देख सकते हैं इसके दो टुकड़े आराम से हो जाते हैं। इस तरीके से आप फ्रिज में जब रखेंगे तो ये बिल्कुल भी बीच से टूटता नहीं है और अच्छे से इसके दो टुकड़े हो जाते हैं। अब आप इससे डेकोरेशन कर सकते हैं आराम से। बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। इस तरीके से फ्रिज में रखने के बाद आप इसको निकालिए और दो टुकड़े कर लीजिए, आराम से हो जाते हैं। तो I hope आपको ये भी टिप बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक इसके लिए ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो नेक्स्ट टिप हमारा ब्लाउज़ को लेकर है। फ्रेंड्स, बरसात के मौसम में जो ब्लाउज़ के हुक होते हैं इनमें जो है जंग लग जाता है और इस जंग से बचने के लिए हमें क्या करना है, एक न्यूज़पेपर ले लेना है या फिर आप टिश्यू पेपर भी ले सकते हैं। और इसको जो जहाँ पे हुक लगा होता है वहाँ से ऐसे बराबर से कर लेना है। जितना हुक का पोर्शन हो उतना ही हमें न्यूज़पेपर का पोर्शन लेना है और इसको इस तरीके से दबाते हुए हमें लगा देना है पेपर को। अब आप ब्लाउज़ को फोल्ड करके इस तरीके से रख दीजिए। तो इससे होगा क्या कि जितनी भी हुक में नमी होगी वो ब्लाउज़ वो जो है पेपर सोक कर लेगा और इसमें जंग नहीं लगेगा। तो इस तरीके से फ्रंट हुक वाले में भी आप रख सकते हैं और जो बैक हुक वाले ब्लाउज़ होते हैं उनमें भी आप इसी तरीके से पेपर को कट करके लगा सकते हैं। तो बिल्कुल भी इनमें जंग नहीं लगेगा और सेफ़ रहेंगे। तो आई होप आपको ये भी टिप पसंद आई होगी। आप भी अपने ब्लाउज़ को इस तरीके से जंग से बचा सकते हैं ब्लाउज़ के हुक को। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप हमारा बहुत ही कमाल का है फ्रेंड्स। जब भी हम जीन्स वगैरह में सुई से कुछ सिलना चाहते हैं या जैसे कि ये बटन वाला हुक है, ये लूज़ हो गया है, इसको हमें छोटा करना है, तो क्या होता है कि जब हम इसमें सुई चुभाते हैं तो सुई अच्छे से जाती नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, क्योंकि इसका कपड़ा बहुत मोटा होता है, तो हमें इस तरीके से नहाने वाला सोप लेना है और इसमें साबुन को तीन से चार बार अच्छे से इस तरीके से घुसा देना है और उसके बाद जब आप मोटे से मोटे कपड़े में भी सुई को घुसाएंगे तो आराम से घुस जाएगी। तो आई होप आपको ये भी टिप पसंद आई होगी। आप को अगर मोटे कपड़े इस तरीके से सिलने हैं तो आप यही टिप को फॉलो करें, बहुत ही बढ़िया टिप है। तो फ्रेंड्स, इनमें से आपको कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इसी तरीके के और वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।